हेलो प्यारे दोस्तों स्वागत हैं आप सबका आज का पंदरा नुबर जो टेश्ट था अपना राजस्तान के लोक नाट्टे बात कर रहे हम यहां जितने महत्पूर्ण प्रस्ण हैं उनकी और शुरुआत करते हैं सबसे पहला प्रस्ण है अपना रमत नामक करंगमंच या नाट्टे किशक्षटर से समझ्दित हैं तो ये बारहा गौार्र इसे बहुत सारे नाम हम ने देखे थे सबके सब्गे जो बीका नेयर से से रिलेटेड हैं रम्मत हैं वो सिधा बीका नेर से रिलेटेड हो गया कुल मिला कर दूसरा है ऐसंगत यूग में देखना है आपको दूसरे कुशन में और सबसे पहला दे रखा है पूच्छा मन ख्याल आगे दे रखा नानु राम से खावडे ख्याल दुलियाराना ये ठीक है रम्मत तेज कवी जैसल मेरी सही है तमासा बंसी दरबट बिल्कुल माराश चाहरे थे और आमेर जैपुर में फेमस है पूच्छा मन ख्याल यहां गलत दे रखा हैं पूच्छा मन ख्याल के बारे में हम जानते हैं एक तो अपने क्यूशन का जो एस अंगत यूग में चाहिए वह पहला है नेक्स है राजस्थान के निमलिखित में सिक कि शहर में होली के एवसर पर रहमत का यूजन की जाता है तो रहमत का यूजन होता है बीका ने में अभी पहला प्रस्ण और यह दोनों अब यहां पर नहीं बात क्या ठीकी अहुली के अवसर पर होता है आपको याद है आगे चोथा क्यूशन है राजस्तान के पूर्वी एंचल में प्रसलित 9 टंकी किस राज्येस्टे प्रभावित हैं पूर्वी एंचल यहां ऐसे देखेंगे हम तो यहां पर जैसे नाम दूसरे नंबर पर दे रखा तमासा, रूल ओप एजेक्शन भी लगाएंगे तो यह भी कनेर हो गया, थोड़ा यह नो टंकी है, जो क्या बोलते हैं, बरतपुर साइड यह हो गया, तपा लिख्याल भी लगए, तो ऐसे भी पता लगा सकते हैं, बाक तुर्रा कलंगी लोख नटे के रचनाकार कौन है, तुर्रा कलंगी से रिलेटेड, तो सा अली और तुकंगीरी है, अपने नोट्स में भी था, हमने पढ़ा था बहुत अच्छे से, एक सात्वा है, और सात्वा है, किस कलाकार ने गोपीचंद और हीर राजा तमासा प्रा आते हैं, और ये भी यही है, तमासा, इसमें महिलाएं भी भाग लेती है, कुल मिलाकर, नवा क्यूशन है, गोमा मीना, कालुकीर, कान गुजरी, मियावड, नाहर, आधी है, जो किस से रिलेटेड है, आधी है, कुल मिलाकर, इनको हम क्या कहते है, ये पूछा गया है, तो ये सारे के सारे नाम है, जो उमने गवरी जब हम पढ़ रहे थे, टोपिक में, तो वहाँ पढ़े थे, छोटी नाटी का है, जिनका मंचन गवरी उत्सव में किया जाता है, छोटे-छोटे बीच में जो इसे नाटक किया जाते है, उनके नाम है ये, दोलपूर, सवाई, दान्स हो जाएगा, तीसरा ओप्जन इसमें सही उत्तर हो जाएगा, नेक्स है, नो टंकी तथा राम लीला, कौन से भाग में है, जो जदा लोक पढ़ी है, ये पूछा गया है, तो लो टंकी का नाम आगया है, तो फिर ये सही कर देते हैं, पहला ही, बात कितम है, आगे ब जिल्ले में किया जाता है तो नो टंकी के लिए फेमस है बरतपुर तेरा प्रस्ण देखे हैं हमने अब नेक्स्ट क्यूशन देखते हैं और नेक्स्ट में है किस लोग नट्य में स्त्री पात्रों की भूमी का स्त्रिया ही निवाती हैं जाइपूर में ये सी संभावना बनती है तो जाइपूरी ख्याल अगला पंदरवा क्यूशन है बानु बारती द्वारा रचित प्रशिद पशुगायत्री नट्य किस लोग नट्य पर आधारित है तो पशुगायत्री हैं भानु भारती हैं नाम थोड़े से अलग लग रहे हैं नोट्स में हमने नहीं देखे थे लेकिन अब आपको याद रखना है पशुगायत्री नट्य भी कवरी लोग नट्य से रिलेटेड हैं कुचामनी ख्याल के परवर्तक ये तो बहुत अच्छे से प्रवर्तक आपने लच्छी राम जी है वो कुचामनी ख्याल के परवर्तक हैं हेला ख्याल लोग संगीत संस्तान हेला ख्याल लोग संगीत राजस्तान के निम निकित में से किस क्षेत्र से समधित हैं तो राजस्थान में कौन सक शेत्र है वो इसे रिलेटेड है तो हेला दोसा में हैं वेसे में तो दोसा और सवय मादूपुरीश का अंसर हो जाएगा पहला अगला है अलीबक्स ख्याल राजस्थान के कौन से क्षेत्र में प्रसलीज लोग नाट्ये से ली हैं अलीबक्स का मतलब हो गया अलवर तो अलवर का रस्खान कोई नाम आता है इस तरह से वह अलीबक्स हैं तो पहला उप्शन इसमें सही हो जाएगा उनीषवा क्यूशन है किस ख्याल के प्रवरतक बंशीधर बट्ट को माना जाता है अगला बीस्वा क्यूशन है निलखिन से संगत यूग में हैं उसका पता लगाना तो पहला देर रखा Πार मरुस्तलियक शेतर के लोग नट्यों में जन जातियों की रंग मई संस्कृति देखने को मिलती हैं थोड़ा सा ये लग रहा है कि डाउट पुल है जन जातिया नहीं होती हैं वहाँ पर ज़्यादातर लोग होते हैं वो पेशेवर होते हैं पेशेवर पेशेवर जातिया हैं वहाँ लंगा मंगणिया आरेए जितने भी लोग हैं वह जो चंजातियों में नहीं आते हैं ये तो पेशे कमाने के लिए गाम करते हैं तो पहला हैं वही आसमेलित हैं दूसरा मतुर्बाद की जो तिन Oswe होंगे पहले मैं कहां समयशा थी हमने बात कर ली है यहां पर मरुष्थल की बात कर रहे हैं तो ब्रुजन जातियों का नाम नहीं आएगा वहां पेसेवर जातियां होती है और वह क्या करते हैं surrounding का काम करते हैं लोग नट्यों का pension करते हैं और इसमें साथी साथ जो वेंगे प्रदान वगर तो हैं फिर वेंगे दो होता ही है आगे 21 क्यूशन है ऐसंगत पूछा गया है चार बेत हैं वो टौकी है सही बात है नो टंकी कोटा में दे रखा है तो गलत है यह सही उतर हो गया दूसरा पाकि रास लेला जैपूर की फेमस है बेट के दंगल बाड़ी बसेड़ी दोल पूर में सही है 22 क्यूशन है ऐसंगत यूगमी देखना राम प्रकास थियाटर जैपूर में सही है मारवार नाटक संसान जोदपूर में सही है बवानी नाट्य साला गल बता सा मुझे अलग लग नग रहा है क्योंकि बवानी नाट्य साला के नाम से जो नाट्य साला है वह रहीं चाला वार सकता है तो संस्कृति यह एसंगत आगर आब याद रखेंगे तो बवानी जो टोपिक आता हैं वहां पढ़ते हैं तो 23 में ये पाटा संस्क्रती वीका नेर आपको याद रखना है 24 वा क्यूशन है और 24 में हमसे पूछा है ऐस अंगती होगे हैं राम प्रकास थियर्टर राम सिंग के नाम पे 1860 अंदर सही है मारवार नाटक संस्क्तान जेश्वन सिंग 1902 ये गलत दे रखा हैं मारवार नाटक संस्क्तान है वो लक्षमणदास डांगी ने 1867 में स्थापित किया था स्थापना करने वाले का नाम है लक्षमनदास सरनेम लगाते हैं वो डांगी और कब स्थापना की थी अठारा सो सत्यानम है आपको याद रखना है अठारा सो सत्यानम यहां देर का जैस्वन सिंग और 1902 तो यह है जो कलत है ऐस में लित है भवानी नाट्ये साला भवानी नीसोगीश का है जालावार में गंगा थेटर लिल्गा शींग वरा बिल्कुल ठीक है है आगे हैं गवरीन प्रसंगों को अपस में जोडने वाला सामूइक निर्थ्या क्या कलाता है गहाई कहते हैं गवरी की गहाई इस तरह हमने पड़ा भी था नोट में भी है आगे हैं राजस्थानी नाटकों के जनक हुए निर्देशक आगे हैं को सा लोग नाट्ये जेन धर्म पर आधरित हैं तो नाम को देखेंगे तो ही समझमा जाएगा गंधर नाट्ये हैं वो जेन धरम प्राधारित हैं यह आपको याद रखने हैं 28 मा क्यूशन है गवरी नाट्टे के बारे में ऐस सत्यकतन पूछा गया है यहां पर तो यह राजस्तान का सबसे प्राचीन है यह ठीक है एक मातर लोग नाट्टे जो दिन में हैं बिल्कुल ठीक है बसमा सुत्रदार मेडिया कहलाता है इसमें सुत्रदार मेडिया कहलाता है हमने जो पड़े हैं वो नाम पड़े हैं कुटकुडिया और खटकडिया जो हसाने वाला होता है तो वो छटकडिया होता है हां कुटकुडिया होता है नाम बिल्कुल यह ठीक है चोथा है जो एसमेलित ह उंसे उन नेड stiff हो जाएगा इसमें और बाकिए और जगह हमने मेडिया जरूर कहीं देखा था वो सुत्र दार को कहते हैं लेकिन यहां पर जो सुत्रकार है उसको क्या कहें कट circania कि होता है जन पतिया होता है वह अ क्ट फिर हमत्रेसे हुँआ है निमलिकिन में से ऐसंगत यूगम कौन सा है तो ऐसंगत की बात की गई है यहां पर ऐसंगत पूछा गया है हमसे और कनेया ख्याल में हाँ कनेया ख्याल में मेडिया होता है वो सुत्रकार गलता है वो नाकी गवरी में ठीक है गवरी नाइट टेर आई डूडियाज ठीक है रम मत्रमत में जामत्या नहीं होता है सुवांग में बहरूपया बिल्कुल सही है यानि कि यहां पर जो 29 क्यूशन है उसमें सही उत्तर हो जाएगा तीसरा क्योंकि रमत में टेरिये होते हैं, मुँझ पूछ कलह नो को वहाँ पर क्या का जाता है ने का दांस भी करते हैं और साथ के साथ उख बोलते जाते ह। melan शाम्तिये में नहीं रहूं से हैं मतलब की गवरी में प्रिऊक्त होने वाले प्रमुक वादी अंत्रों के नाम finger तो खास दोर से अपने नोच में और लिखा वाथता है तो फेल ही और भीु सेपने लेकिन पहला तो ही है और है आगे थर्टीफ कर पूछा गया है राजस्तान में राश लिला का प्रमुक के अंदर राश लिला के लिए जो फैमस जगे हैं वो हैं फुल मिलाकर फुलेरा चाइपुर राश लिला पूछा गया है ये थोड़ा द्यानक में आपको और राश लिला का प्रवड़ तक भी पूछा गया है तो राश लिला ह तो इस आप से तो पिर किस थान की मूख राम लिला है वो फेमस है मूख राम लिला विसौ जुनुरू की फेमस है भिसौह एक असबा है जुनुरू का और इसमें हमसे पूछा गया है किस लोग नाट्ये में नाट्ये कला में कलाकार धब बजा कर कोवालों की बहाती भाव वेसमें कुट्णों के बले बल खड़े होकर गीर गाते हैं चार बेंत में हैं पश्तो बासा में था और अपकनिस्तान से आया फिर टॉंक में यहां पर य दुलिया राणा का नाम है जो किसके साथ जुड़ा हुआ है या नानुराम और दुलिया राणा किस से रिलेटेड है यह प्रस्न है तो शेखावटी क्याल से रिलेटेड है पहला ही ओप्शन इसमें सही हो जाएगा और नेक्स 36 नंबर पर हमसे पूचा गया है साली और और 37 में हमसे पूचा गया है कौन सा जैपुरी ख्याल सेली का प्रशिद्ध ख्याल नहीं है जैपुरी ख्याल सेली का प्रशिद्ध ख्याल नहीं है डोला मरवन यह जो नहीं है बागी जोगी जोगन कान गुजडी और मिया बीवी यह हमने दिखा तो आगे 38 है और इसमें थर्टी नाइन में वापस से है संगत पूछा है और चारवेद प्रॉंक की फेमस है रशिया डिंगल रशिया दंगल डीग सही है भवाई गलत दे रखा अनमान गड़ तीसरा ओप्सन है इसमें सही हो जाएगा रासलीला भी अमपड़ किया है पुलेरा जैपूर की फेमस है और भवाई नाट्य है वो मुल रूप से तो गुजरात का है राजस्थान में अपना जो गुजरात से लगता हुआ भाग है वहाँ पर यह थोड़ा प्यमस है आगे लास्ट क्यूशन चाड़ी स्वा और इसमें पूछा आया है गवरी नाट्य में पूरिया बुडिया किस के लिए सबसे इससे बढ़िया और कोई चीज हो नहीं सकती है फिर अगला है सोडा नंबर टेस्ट और इसमें क्या क्या चीज़ें सामिल है राजस्थान के संगीत खराने कलाकार गायन शेलियां और प्रशिद संगीत तो 40 कूशन इसके भी देखने हैं तो लेट्स स्टार् सिक्षेशन नंबर एक है बिकाने बीनकार जैपूर के बीनकार संगीत कराने के परवरतख को माना जा सकता है यह फिर निंकार कराना का कांका है जैपूर का है और परवरतक कोन है तुरमिलाके नामिसिंग में नाम आया था। आगे दूसरा है नेमे लिख में से कौं सा संगीत क्रंत है यहाल पूंडरी बिठाय द्वारा रचीत हैं। राग मला राग मंजुरी और और न त निर्ण यानि निकी सारे के सारे उनके द्वारع प्रचित हैं आगे फिर तीसरा है और राजस्तान में हवेली संगीत कहां का फेमस है नाद्वारा का हवेली संगीत फेमस है यह दो पक्का याद है और चोथे नमबर पे हैं सद्धीखा मंगनियार लोकला और नुसंदान परिशत जिसको लोक रंगी की नाम से जानते हैं लोक रंग की तो लोक रंग के बारे में आपको जियान रखना है यह सद्धीखा की स्मृति में ही जो खड़ता लोगर बजाते हैं नाम आता है जैपुर में स्थापना हुई थी और लोक रंग में आपको दो जार दो को याद रखना दो जार दो में स्थापना कर दी गई ही इसकी राजा मानसिंग तोमर के समय जो दुरूपद गाई की शुरूवए थी दुरूपद गाई की है वो लोक गाएं से लिए नहीं है सास्त्री गाई की हैं और अपने यहां पर तो बहुत ज़्यदा इसका नहीं है प्रभाव फिर भी थोड़ा याद रखें ना मान सिंग के समय मान सिंग राजा मान सिंग तोमर का नाम आता है और बेजु बावरा का नाम भी आता है इसमें लेकिन अभी फिलाल आगे बढ़ते कौन मान गाई का हैं तो मान गाई काउं में तो गवरी देवी को हम पढ़ चुके हैं पहले ही गवरी देवी का नाम मतलब काफी ज़्यदा आता है गवरी देवी एक पाली की है और एक है जो विकानेर की भी गवरी देवी है हमने पढ़ा है मान मली का भी कहते हैं जिनको त गाई का थोड़ी देगी मांगनियार यह उन लंगा गायन से लिके लोकलाकरों को प्रख्यात करने का स्रेक इसे दिया जाता है काफी काम किया था ह१ा कोंल उठूरी जो कि शուर के हैं उन्होंने इस फिल्ड में पूद्मस्री मिला है पद्मभुशन मिला है किस संगीता समद्ध नहीं है यह पूछा गया है तो बोपा है लंगा है मांगा न्यार वह है उनिसे वा कि निमलिखित में से कौन राजस्थान के प्रशित गायक है गायक का नाप पूशा गया है और फैमस होने चाहिए तुल्सिदास जुर्वेन गर्ग सुन्दर राजन मामेख खान का भी फैमस रहा है भी विप्तित्व है मामेख खान के तो गाने जो मतले इंटरनेशनल लेवल प्रिजेंट किया है राजस्तान को और गयाद रखना है अपने बोईस दोजार हाँ दोजार स्कोड़ा में साइट तक है जो ठीमा वाड़ भी मिला था है अदो लिखित को सुमेरित कीजिए और निचे दिये गए कूटों से सही आंसर आपको देना है तो देखते हैं संगी सभी सुमेलित हो गया कौन सी गाई की लोग गाई की किस रेणी में सामिल नहीं की जाती है यह भी हम बात कर रहे थे दुरूपद है वह नहीं आएगा बागी डोला आला बारमासा जो लोग गाई की माद एगा कंट गाया इनकी कला में प्रतिष्ठी किस कलाकार को 2012 में सिंग वह भी गजल गायक कलाकार हैं और आपने एक गजल जरूर सुनी होगी वह वह कागज की कस्ती वह बारिश का पानी तो वह वाली जो गजल हैं वह काफी एक बार अगर सुनी होगी दस पार सुनी होगी फिर वह उसके कलाकार हैं या लिखने वाले या जो भी हैं गायक है वो जगजीत सिंग है कि के सरिया बालम आओ नी पधारों मारे देश को कौन से राग में सरवादिक प्रशिद्धी मिली है यह प्रस्ण पूछा गया है और अपना इस करण से मांड गायन से लिए में यह प्रस्ण है और आगे हैं चुगदा नंबर पर प्रस्ण है और यह हम से पूछा गया है जोदपूर गराने की प्रवर्ट अगरम जान खान है वह जोदपूर गराने से रिलेडेड है अगे फिर पंदरवा क्यूशन है पुंडरीक विठल जैपूर के कि सासक के आश्रित कभी कभी थे तो मादो शिंग द्यूतिय के थे यह थोड़ा द्यूत कि इस प्रशिद बजन गय को 2020 में पदम स्री पुरुशकार दिया गया था मुन्ना माश्टर काफी पहमस है इस चीज के लिए पहमस है का मतलब कि यह काफी नाम हुआ था आपने अकवार अगर उस समय तो नहीं देखा हो गया फिर देखा है अगर तो थोड़ा सा यह बजन काते हैं तो मुन्ना माश्टर यहां पर सही है कहां के हैं यह पूछले बाइचांस तो जैपूर के हैं त्यान रखना आपको बजन गयक है यह यह जैपूर लिखावा नहीं है तो बाइचांस पूछले कहां से समझने तो यह याद रख लेना आप जैपूर के हैं ऐसंगत यूग पूछा गया है 17 नंबर के कुशन और लंगा गाय की करोलीम दे रखा है जो कि बिल्कुल सरासर गलग दे रखा है लंगा गाय की और इस से रिलेटेड नहीं है गोहर वाणी टानसेन डागर वानी बरिजनंदागर खंडार वाणी समोकन सिंग खंडार नोहर वाणी है व 친 धुsmय नहीं है तो चोथा उप्शन है वह इसमें दॉठो ओजाएगा आपना क्योंकि नोहर वाणी का समन्ग है वह स्रीचन्द्नोहर से है उब की चन्द नौहर सर नेंब से पताथ खेल जायेगा अगए हैं भेइंकार गराना के प्रवर्टक रजज्व्ली बिनकार कि सासक के संगी दर्बारी संगीदकार थे हम जानते हैं सवाइं इनका नाम नाम आता है कलागार का तो फिर ये पाहला उप सर्भेषण बेश्वा है 1965 के बारत पाग युद्धी के दोरान राष्टी इस्तर पर प्रिशिद हुआ अकासवाणी पर प्रशारित भारवाई लड़े सूर माज जी गणपतलाल डांगी का फेमस गीत लड़े सूर माज जी गणपतलाल डांगी याद रखना है मूल रूप से जोदबुर के हैं यह इनको एक्टिंग में भी बहुत मारत हासिल है एक्टिंग के अलावा और विज्द्ध मतलब दो तीन चीजों फेमस हैं गाने में भी काफी फेमस हैं गायन से लिए बहुत बढ़िया है लोग गायन में भी एक नंबर ही है आगे प्रस्द देखते हैं अल्ला जिलाई के बा टीकरवाएः था 19 alltså में पदमश्री सम्वान मिला था ओड़क टिकट जारी हुआ था वो 2010 में जारी नहीं हुआ था तो कब जारी हुआ था 2003 में जारी हुआ Bandit विश्व मोहव रच मोहनवाद मोहवीना का स्विषकार करता है यह मोहन वीना बनाई थी इन्होंने चुगदातारों वाली जैपुर के निवासी हैं यह भी आपको दियान रखना है जैपुर के परशिद सितार वादक है और उन्होंने नई राग गोरी इम्मा का स्रेजन किया था इन्होंने मोहन वीना मोहन वीना तो लिखा वह या गया च सबस्क्राइब करें सब्सक्राइब धिर्टीट कोमल कोठारी का नाम दे रखांगे साथ लेकिन उद्छेपूर नहीं है थोड़ा सा जीब सा लगेगा देखो चित्तोड के कपशन में तो इनका जनम हुआ था तो जनम के इसाब से अगर पूछेंगे तो चितोड़ गडाएगा और इनका जो इंसीटूट है का नाम चानते हैं सब रूपा इन संस्थान के नाम से काफी फेमस हैं और वो जोदबुर में तो या तो फिर जोदबुर का नाम आता साथ में या फिर चित्तोडगड था तो हम इसको सही मान सकते थे वैसे एक्जाम में यह आने की संभावना है प्रश्ट में थोड़ा सथ्यान रख लेना को मलकोठारी का समध्य है वो जनम वदा चित्तोडगड में और इनका संस्थान संस्थान है उसका नाम है रूपायन और रूपायन एक ग का जाता है पंडित उद्धर संकर का नाम है जो बाड़ती बेले के चनक के रूप में आता है तो यह आपको याद रखना है नेक्स है कि सासक को अभिनो भरताचारिय वैनंद के केश्वरावतार की उपादियां मेली थी मारणा कुमभा भी गायन की सेली गायन की स्रेणी मे हैं जो बहुत दगड़े थे अभी नहीं बरताचारिय हमने पड़ा था यह बले नहीं पड़ा हो लेगी तो इस हिसाब से कुमभा यहां से उतर है आगे 26 कुशन है तबला और सितार का विश्कारक माना जाता है अमीर खुस्रों को वैसा माना जाता है कि वो कीट वगेरे मै जो पुछा गया है जोद्पूर में है रंगिला घ्राना तो प्रवर्त दोग नजीर खा है वह क्याने के परवर्त क्माने जाते हैं तिर अगला क्यूशन है, तीस्वां किस गर्णे को सितारियों का गर्हाणा भी का जाता है। मतलब शितारिया करते हैं, थो सेन या सितारिया या एक ही बात है, शुरूत सेन निहाल सेन ये नाम देखेते हमने, थर्टी वन है, थर्टी वन में है ऐसंगत यूग में पटियाला ग्राना तान शेन सही उत्तर हो जाएगा चोथा ओपसिन नेक्स है ऐसंगत यूग में वद्थीश्वां कुषण और इसमें पूछा गया है बीनकार ग्राना अतरोली ग्राना पेटा इन सेन या घराना तान सेन नहीं है नाम लिखा वहां सेन तो इससे कंप पूज़ नहीं होना है क्योंकि यहां पर जो सही आंसर है वो है सूरध सेन तान सेन का बैटा ही था यह नाम था सूरध सेन थोडा सा आपको याद रखना परवरतक के रूप सब्सक्राइब करने से हैं तो कहां से पता लगाएंगे चैपुर है बुर्जी खां मन्जी खां याद रखने हैं गुल्म लगए निमन में से दुरूपत गायन से लिके चारखंडों के बारे में घृष और और लिखा हुआ है डागुर वानी के उत्पति उदैपुर में तो जैपुर यहां से होना चाहिए मतलब इस वाक्यों को अगर सही करना हो तो जैपूर लिखना पड़ेगा बाकि यह समयलित वाक्य हो गया ऐसे वाक्य है पंडारवानी उन्यारा टों और मोहरवानी जैपूर आगे 35 क्यूशन में हमसे पूछा गया है निम्न में से किसका मांड गाय का से गायन से समद्ध नहीं है तो गवरी देवी का तो हैं बन्नो बेगम का हैं चमीला मदू बट तेलंग का दूपत से गाय दूपत गाय किसे हैं तो यह से ज़एगा ऐसा त्यकतम चाहिए इसका मतलब यहां पर है जो फड़ गाय की में वाद्य अंतर का प्रियोग निशें नहीं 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 गलत है जो था है वह सही हो जाएगा फड़ गायन में तो काफी सारे वाद्यों का नाम जंतर रावन अता इनका नाम देखा था मैं आगए 37 क्यूशन है किस गायन से वाद्य अंतर बजाता हुआ गाता है ताब वो पी हाथ में लाल टेन लिये हुए लकड़ी की डंडी से पर्दे के चित्रों को दिखाती है फड़ गाय की फड़ गाई की कहते हैं उसको और होता क्या है तो वद्य अंत्र बजाता हुआ गाता है और लाल टेन लिये हुए लकडी की डंडी से पर्दे के चित्रों को दिखाती है है पुलिमिला कर वो उसको फड़ जिसको हम पड़ गते हैं आगे से आगे वह चित्रा आता जाता हैं उसके आदार्च पहुपा गाता जाता है आगे हैं गुर्जरों की एक उप जाती जो रावन अत्ता बजाने के साथ राधा कृष्ण के गीत भी सुनाती है गुर्जरों की उप जाती है कान गुजरी तो पहला उप्शन इसमें सही हो जाएगा आगे 39 है नात संप्रदाई की एंवियाई जो वेरा की जीवन विक्तित करते हुए गोपी चंद भर तरीके गीत गाते हुए गरगर भून कर अपना जीवन निर्वा करते हैं जोगी कहते हैं और लास्ट इशन है अपना आज का बहुआ निरत्य में माहिर जाती बहुआ की उत माहिर है याद रखना है वहाई निरत्य से रिलेटेड केकड़ी है कुलमिला के आधे गंटे में असी क्यूशन लगबग हो गया है अपने बहुत हीजी है कुलमिला के रिविजिन करना चाहिए एक बार क्योंकि कोई विद्यारति अगर टेस्ट हल करता है तो फिर उसको यह चीजें समझ में आती है कि कहां हुऊ अच्छे से याद नहीं कर पार है उनको देख लेने पर वह याद भी हो जाता है ओके धन्यवाद